Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो लाइक दिस वीडियो। गाइज, एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है, हरिहर आपको क्या गाइड करना चाहते हैं और क्या निकल कर आ रहा है। Let's start your reading. Focus कीजिए अपने पार्टनर की एनर्जी पे, देखते हैं हम क्या आपके लिए आज के दिन में एनर्जी है आपके पार्टनर की। देखिए, आज के दिन में आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त स्टॉक करने वाले हैं, ठीक है। स्टॉकिंग की एनर्जी बहुत ज़्यादा रहेगी। आपको दिखाने के लिए, आपको उलझाने के लिए, या फिर एक तरीके से ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है जैसे आपका अपना, आपका जो अटेंशन है अपनी तरफ खींचने के लिए ये कुछ पोस्ट अप पोस्ट डाल सकते हैं, या फिर आपको दिखाने के लिए कुछ चीज़ अपलोड कर सकते हैं, या फिर कोई पिक्चर डाल सकते हैं। मतलब ऐसा यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपको तो स्टॉक करेंगे, लेकिन आपका ध्यान खींचने का भी ये पर्सन काम ज़रूर करेंगे यहाँ पे। ओके, यहाँ पर आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि वापस लौट आओ, तुम जो कहोगे वो मैं करूँगा या करूँगी, ठीक है, वापस लौट आओ। जैसे मान लीजिए आप में से कुछ लोग हैं जिन्होंने अपने पर्सन को लिफ्ट देना ही बंद कर दिया पूरी तरीके से, और आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि यार अब तो रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा उस तरफ से, क्या हो गया है, क्या हो गया है। तो वो आपके पार्टनर यहाँ पर बोल रहे हैं कि जैसा तुम चाहो वैसा कर लो, लेकिन लौट आओ, ठीक है, वापस आ जाओ। ऐसी भी यहाँ पर एनर्जी है। आपके पर्सन को बहुत अच्छा लगता है जब आपके और आपके पार्टनर की जोड़ी की तारीफ होती है, जब इनके फ्रेंड्स, इनके फैमिली मेम्बर्स या फिर जो भी है, जो भी करता होगा, मतलब जो भी आपकी कनेक्शन की तारीफ करता है या आपके पार्टनर से कहता है कि तुम तो बहुत लकी हो जो तुम्हें इतना अच्छा इंसान मिला, ठीक है। इस तरीके की जब भी ये पर्सन बातें सुनते हैं या लोग इनसे बोलते हैं, इनके फ्रेंड्स बोलते हैं, तो इन्हें बड़ा अच्छा लगता है। तो <laughs> ये ये चीज़ भी इस पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा वो चीज़ जगा कर रखती है कि आप सिर्फ इनके हो। ओके, यहाँ पर देखिए किसी के पार्टनर की एनर्जी निकल कर आ रही है कि आपके पर्सन कभी भी किसी भी थर्ड पार्टी में सीरियस नहीं रहे, या फिर कुछ लोगों का नेचर होता है ना कि वो थर्ड पार्टी में कभी जाते नहीं हैं या ना ही सीरियस होते हैं, जस्ट वो बातचीत करते रहते हैं, वो भी इसीलिए ताकि you know आप उनको और ज़्यादा उनके लिए पॉजेसिव रहो, उनको और ज़्यादा अटेंशन दो। कुछ लोगों को अटेंशन पाने की बहुत ज़्यादा आदत होती है और आपका पार्टनर कह रहा है कि थर्ड पार्टी या कोई भी तीसरे व्यक्ति के साथ आपके पर्सन कभी सीरियस रहे ही नहीं और ना ही कभी सीरियस हो सकते हैं, क्योंकि आपकी जगह उनकी लाइफ के अंदर कोई ले नहीं सकता है। वो जस्ट आपका अटेंशन, अम, अटेंशन पाने के लिए या फिर आपके, आपके, आपको और ज़्यादा पॉजेसिव देखने के लिए, इनके लिए मतलब अपने आप, अपने आप को वो करने के लिए कि यार आप ज़्यादा इस पर्सन को स्पेशल समझे और ज़्यादा इनके लिए पॉजेसिव हों, तो ये बस आपको जलाने के लिए सारी चीज़ें करते रहते हैं। बाकी ऐसा बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि थर्ड पार्टी दूर दूर तक कोई इंसान इस पर्सन के मन में नहीं है, कोई इंसान इस पर्सन के आसपास भी नहीं भटक रहा है। जस्ट इनको ना मज़ा आता है जब आप इस पर्सन से कहते हो कि आप किसी से बात नहीं करोगे, आप किसी और के नहीं हो सकते, आप किसी और के पास नहीं जा सकते, आप सिर्फ मेरे हो, आप मेरे पास ही रहना पड़ेगा। जब आप हक जताते हो ना, इस तरह की चीज़ें बोलते हो, तो इस पर्सन को बहुत अच्छा लगता है और ये सारी चीज़ें इस पर्सन को ना बहुत मज़ा दिलाती हैं और आपका पॉजेसिव होना इस पर्सन को ना फील कराता है कि आप इस पर्सन को बहुत ज़्यादा चाहते हैं। इस वजह से ये सारी चीज़ें पर्सन ज़बरदस्ती करते रहते हैं कनेक्शन में, जबकि ये आपके पार्टनर जो है वो किसी भी थर्ड पार्टी के साथ कभी सीरियस नहीं हो सकता, ना ही उनके साथ इनका मन लगता है किसी के साथ भी, ठीक है। ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए, आपको जलाने के लिए सिर्फ बातें होती हैं कि मैं चला जाऊंगा, मैं चली जाऊंगी, मुझे कोई और मिल गया है, मेरे पास कोई और है, ऐसा वैसा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पे। ये वो घूम फिर के आते आप ही के पास हैं, ठीक है, और इनको आप ही के पास वो सुकून मिलता है। मतलब यहाँ पर ऐसी एनर्जी है कि ये पर्सन को बस ये है कि हमेशा आप इनके बारे में सोचते रहो, आप इनके लिए पॉजेसिव रहो, आप इनकी केयर करो, इनकी फ़िक्र करो, इन पर हक जताओ, इनको बोलो कि आप सिर्फ मेरे हो। इस तरह की चीज़ें इस पर्सन को बहुत अच्छी लगती हैं। ये इस पर्सन को अपने फन, अपनेपन की जो वो होती है ना कि अपनेपन की वाइब देती हैं। आपके पर्सन को इस चीज़ का भी डर लगता है कि कहीं मजाक मजाक में ये पर्सन आपको खो ना दें, ठीक है, मजाक मजाक में ये पर्सन आपको खो ना दे। कहीं ना कहीं आपके पर्सन मजाक मजाक में बहुत ज़्यादा हदें पार कर देते हैं कई बार आपके साथ, या आपको ज़्यादा टॉर्चर कर देते हैं, आपको ज़्यादा ट्रिगर कर देते हैं, तो उनको कभी-कभी ऐसा भी फील होता है कहीं इसी चीज़ में ये आपको खो ना दें। सो यहाँ पर वो एनर्जी भी, यहाँ पर वो डर की एनर्जी भी है कि आपको मजाक मजाक में या फिर मस्ती मस्ती में ये पर्सन कहीं ज़्यादा हर्ट ना कर दें या खो ना दें।
ठीक है, इसी वजह से ये पर्सन आपकी अटेंशन पाने के लिए कुछ भी करते हैं। अब आजकल ये पर्सन आपको ज़बरदस्त स्टॉक कर रहे हैं, आज के दिन तो और ज़्यादा स्टॉक करेंगे, ठीक है। अगर आप इस पर्सन से बात नहीं कर रहे हो, आपने इनसे बात करना बंद कर दिया है या फिर आपने इनको कोई वार्निंग दी है, तो ये पर्सन ऐसे कुछ पोस्ट अपलोड करेंगे या फिर ऐसा कुछ अपने सोशल मीडिया पे आपको दिखा सकते हैं जिससे फिर से आप you know trigger हो जाओ या फिर फिर से आप इनसे बात करने पहुंच जाओ या इनकी तरफ पहुंच जाओ। मतलब कुछ ना कुछ ही आपका ध्यान खींचने के लिए करते, करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। ये पर्सन आपसे ये भी बोलना चाहते हैं कि जितना ये आपसे दूर जाते हैं उतना ही आपके करीब आते हैं। जितना ये सोचते हैं आपसे कि आप दो दिन बात नहीं करेंगे तो दो दिन बाद इस पर्सन को आपकी इतनी याद आती है कि दो दिन पहले जितना ही पास थे आपके, दो दिन बाद उससे भी ज़्यादा पास ये पर्सन आपके आ जाते हैं। यानी आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि जितनी ज़्यादा आपके बीच में दूरियां बढ़ती हैं, यानी डिस्टेंस मेंटेन होता है, उतना ही ज़्यादा ये पर्सन आपके करीब आ जाते हैं। एनर्जी वाइज, ठीक है, फीलिंग्स वाइज ये पर्सन और ज़्यादा आपके करीब आ जाते हैं। यानी कि जितना आप दोनों के बीच में दूरी बढ़ेगी उतना ही ज़्यादा आपके पार्टनर आपके फीलिंग वाइज आपके करीब आ जाते हैं, आपके पास आ जाते हैं। ऐसा ये फील करते हैं और ज़्यादा आपकी याद आने लगती है और ज़्यादा आपके ऊपर इनको लव फील होने लगता है। ऐसी यहाँ पर एनर्जी है। यहाँ पर एक सॉन्ग चैनल हो रहा है, दिल मेरे तू दीवाना है, पागल है मैंने माना है, पल पल आहें भरता है, कहने से फिर डरता है, दिल मेरे तू दीवाना है। इस पर्सन को ऐसा भी लगता है कि आपके अलावा इस पर्सन को कोई संभाल भी नहीं सकता। जितनी इनकी हरकतें हैं और जिस तरीके की चीज़ें करते हैं, इतना हैंडल इन्हें कोई और कर भी नहीं सकता। मतलब इनको ऐसा भी पता है कि आप बहुत संभाल लेते हो इस पर्सन को, या आप बहुत हैंडल कर लेते हो, या आप बहुत संभाल, मतलब वो कहते हैं ना कि एक आप एक तरीके से आप बहुत कुछ टॉलरेट भी कर लेते हो उस पर्सन की, हर चीज़ मान लेते हो, हर बात मान लेते हो, अपने स्तर से चीज़ों को डील कर लेते हो। इतना इस पर्सन को और कोई झेल भी नहीं सकता। ये पर्सन ऐसा भी सोच रहे हैं। यहाँ पे सात नंबर है यहाँ पे, मतलब यहाँ पर आपकी जो जोड़ी है बहुत खट्टी मीठी टाइप है और इसमें कुछ भी सीरियस नहीं है। मतलब सीरियस यानी कि किसी और के साथ कुछ सीरियस नहीं है। आप दोनों भी एक दूसरे को कई बार सीरियसली नहीं लेते हो, जबकि ये कनेक्शन जो है वो आपके पार्टनर को भी बहुत स्ट्रॉन्ग फील होता है और आपको भी बहुत स्ट्रॉन्ग फील होता है। और दोनों ही एक दूसरे को ऐसा है कि चाहते हैं कि एक दूसरे की लाइफ से बाहर भी ना जाएं और एक दूसरे की तरफ you know आप लोगों का ये भी रहता है कि तुम भी मुझे पूछो, तुम भी मुझे स्पेशल मानो, मैं भी तुम्हें पूछ, मतलब तुम भी मुझे पूछो, तुम भी मुझे स्पेशल मानो। यानी दोनों एक दूसरे की अटेंशन पाने के लिए बहुत सारे कामों को करते हैं और दोनों ही एक्सपेक्ट करते हैं एक दूसरे से कि तुम मुझे मानो, तुम मुझे मानो, तुम मुझे स्पेशल मानो। ऐसी एनर्जी यहाँ पर निकल के आ रही है।
ये पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि आपसे कभी दूर नहीं हो सकता और आपकी जगह इस पर्सन की लाइफ में कोई ले भी नहीं सकता। इन्हें कोई और पसंद नहीं आता, कोई third party, fourth party, fifth party इस पर्सन को पसंद नहीं आती। ये जस्ट आपको जलाने के लिए यहाँ वहाँ बातचीत करते रहते हैं, क्योंकि जब आप इस पर्सन पर हक जताते हो कि तुम मेरे हो, तुम किसी और से बात नहीं करोगे, ऐसा वैसा, तो ये कुछ लोग होते हैं ना कि उनको मज़ा आता है, उनको अच्छा लगता है जब आप उनको ये बोलते हो कि तुम कहीं नहीं जाओगे, तुम सिर्फ मेरे हो। तो बस उस चीज़ के लिए ये पर्सन ऐसा करते हैं, बाकी इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है और ये किसी की तरफ जाते भी नहीं हैं। सीरियसली किसी के साथ जाएंगे भी नहीं रिलेशनशिप में, मैरिज तो किसी और के साथ करेंगे भी नहीं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मैरिज के नाम पर बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त उस टाइप के इंसान होते हैं कि जब तक वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो जाते मैरिज को लेकर किसी के लिए, मैरिज तो उनके लिए बहुत दूर दूर तक होती है। उन्हें कोई इंसान इतना पसंद ही आ जाए कि मैरिज कर लें जिसके साथ, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो यहाँ पर वो एनर्जी भी निकल कर आ रही है। मुझे हमेशा से कनेक्शन आपके साथ ही इस पर्सन का स्ट्रॉन्ग नज़र आता है। दोनों के जैसे होता ना कि दोनों के हाथ एक दूसरे के हाथ में, यानी कि आप और आपके पार्टनर एक दूसरे को इतनी आसानी से नहीं छोड़ते हैं। झगड़ते बहुत हो आप लोग, ठीक है, एक दूसरे को दिखाने के लिए, एक दूसरे को समझाने के लिए कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा चाहता हूँ, दुनिया भर के एफर्ट्स भी करते हो। यहाँ पर ये भी नज़र आ रहा है कि किसी भी हद तक जाते हो एक दूसरे को यह रियलाइज़ करवाने के लिए कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा चाहता हूँ या चाहती हूँ। अगर ज़रूरत पड़े तो जलन से भी आप पीछे नहीं हटते, यानी कि जलाने से भी पीछे नहीं हटते हो, ना आप ना आपका पार्टनर, ठीक है। एक दूसरे को बताने से भी कि मैंने ये किया रिलेशनशिप में, मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने किया, इससे भी आप पीछे नहीं हटते हो। तो ये करना, ये जो कनेक्शन है ना, ये बहुत ही ज़्यादा खट्टा मीठा कनेक्शन है और ना टूटने वाला कनेक्शन है। अगर इसमें आप ज़रूरत से ज़्यादा ढील ना दो तो ये कनेक्शन कभी टूट भी नहीं सकता। ये पर्सन आपसे ये भी कह रहे हैं कि आपको हमेशा ऐसे ही चाहते रहेंगे, ठीक है, ये हमेशा आपको ऐसे ही चाहते रहेंगे, कभी भी इनका जो प्यार है वो नहीं बदलेगा आपके, आपको लेकर, क्योंकि इस पर्सन को ऐसा फील होता है कि ये कभी ना ख़त्म होने वाला प्यार है। जितनी बार भी ये पर्सन आपसे दूर रहते हैं, आप दोनों के बीच में झगड़ा हो जाता है, अनब्लॉक ब्लॉक की सिचुएशन हो जाती है, जब ब्लॉक कर देते एक दूसरे को या फिर बातचीत बंद कर देते हो दो चार दिन के लिए, तो इस पर्सन को ऐसा फील होता है कि चार दिन के बाद ये पर्सन आपके और करीब आ गए, यानी कि जितना ये पर्सन आपसे प्यार कर रहे थे उससे और ज़्यादा प्यार इस पर्सन के मन में आपको लेकर बढ़ गया, यानी एनर्जी वाइज, फीलिंग वाइज और करीब ये पार्टनर आपके आ जाते हैं, यानी हमेशा ऐसा फील होता है। तो मुझे लगता है कि कनेक्शन कभी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि जिससे दूर रहने पर भी आप उसके और ज़्यादा करीब आते हो, उससे आप कभी दूर हो ही नहीं सकते या फिर उसके बिना आप कभी रह ही नहीं सकते। एक तरीके से यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रही है कि वो रिश्ता कभी ख़त्म नहीं होता, जिससे दूर रहने पर भी नज़दीकियाँ और ज़्यादा बढ़ जाती हों।
यहाँ पर एक सॉन्ग चैनल हो रहा है, दिल में हो तुम आंखों में तुम पहली नजर से ही यारा। यहाँ पर ऐसा भी मैसेज निकल कर आ रही है कि जब से आपके पर्सन ने आपको देखा है, ये किसी और को मतलब किसी और की तरफ उस तरह से देख ही नहीं पाए। यानी कि जब से इस पर्सन ने आपको देखा है ना, आप ही जैसा प्यार इस पर्सन के मन में बस गया है कि आप ही जैसा प्यार मिले, जैसे आप कर, प्यार करते हो ना वैसे ही प्यार हमेशा इस पर्सन को ज़िंदगी भर मिले। और किसी का प्यार या फिर और किसी की चीज़ें या फिर और किसी की बातें इस पर्सन को उतनी ज़्यादा नहीं छूती या उतना दिल इस पर्सन का नहीं छूती जितना कि आपका इस पर्सन की, मतलब आपकी बातें इस पर्सन का दिल छूती हैं। चलिए देखते हैं कार्ड्स आपके लिए क्या बता रहे हैं। आपके जो पर्सन है वो ज़बरदस्त लट्टू है आपके ऊपर, ठीक है, किंग ऑफ वॉन्ड्स। यहाँ पर आजकल ना आपके पार्टनर के दिमाग में आपसे आपकी मैरिज से रिलेटेड बातें चल रही है। जैसे लग रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स ना इधर पे फोर ऑफ कप्स को देख रहा है, फोर ऑफ कप्स बोला मैंने, या फोर ऑफ वॉन्ड्स को देख रहा है और ऊपर क्वीन ऑफ कप्स हैं। यानी जैसे लग रहा है कि आपका पार्टनर ना आपकी शादी के ख्यालों में खोया हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ? देखिए, आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर को कोई अंतर नहीं पड़ता आपकी शादी कहीं भी हो जाए। देखो, जो लॉजिकल लोग होते हैं ना, प्रैक्टिकल लोग होते हैं, उनकी ज़िंदगी बड़ी ही लॉजिकल वे में चलती है, हर चीज़ में उन्हें लॉजिक्स चाहिए होते हैं। तो आ, ऐसा नहीं है कि इनके मन में कोई डर नहीं होता या इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता या फिर इन्हें तो कुछ मतलब ही नहीं होता है कनेक्शन से। ये एकदम झूठ है, इन्हें बहुत ज़्यादा मतलब होता है और इन्हें बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। प्रॉब्लम कहाँ होती है, ये ऐसा शो कर देते हैं कि इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इन ये सब कुछ हैंडल कर लेंगे, इनकी ज़िंदगी में सब कुछ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये सब मैनेज कर लेंगे। ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इनके दिमाग में चल रही होती हैं। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि भाई आप किसी को चाहते हो और आप उसके बारे में बिल्कुल भी ना सोचो। देखो एक बहुत अच्छी बात बताती हूँ, एक लड़की और एक लड़के के मोहब्बत में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं लड़की लड़की की बात कर रही हूँ, चलो मैस्कुलिन फेमिनिन एनर्जी की भी अगर हम बात कर लें तो जो हम बात करते हैं फेमिनिन एनर्जी का जो स्वभाव ही है वो है लव, केयर, ठीक है, प्यार करना, ममता। लेकिन मैस्कुलिन एनर्जी का जो स्वभाव होता है वो बहुत ज़बरदस्त you know इतना ज़्यादा वो नहीं होता है। तो एक तरीके से जब हम बात करते हैं किसी मेल की या फिर किसी ऐसे व्यक्ति की जो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है, वो जब किसी के साथ मोहब्बत में आता है या लव में आता है तो ऐसा कहा जाता है कि वो you know इतना ज़्यादा डीप लव में होते हैं कि उनकी ज़िंदगी बस उस व्यक्ति के इर्द गिर्द घूमने लगती है, ठीक है। मतलब कहते हैं कि लड़की बहुत आसानी से किसी के साथ भी कनेक्शन में आ जाती है, लव कनेक्शन में आ जाती है, प्यार में आ जाती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इमोशनल होती है। जो उनकी केयर करेगा, फिक्र करेगा, उनके साथ वो कनेक्शन में कनेक्शन में नहीं भी आएंगी तो वो उनके लिए फील करने लगती हैं। लेकिन एक लड़का जो है वो बहुत लॉजिकल होता है और बहुत प्रैक्टिकल, इतनी आसानी से वो किसी को चाहते नहीं हैं। जिनके अंदर फेमिनिन एनर्जी ज़्यादा होती है उन लड़कों की बात नहीं कर रही हूँ मैं, जिनके अंदर मैस्कुलिन एनर्जी ज़्यादा होती है उन लड़कों की बात कर रही हूँ। इतनी आसानी से किसी के साथ डीप लव में नहीं आते क्योंकि बहुत बहुत उनका दिमाग चलता है। लेकिन एक बार वो किसी के साथ डीप लव में आ गए, फिर उनकी जो स्थिति होती है ना आफ्टर ब्रेकअप या आफ्टर you know किसी ने हार्ट ब्रेक कर दिया, किसी ने उनको दिल तोड़ दिया, उसके बाद जो उनकी स्थिति होती है वो बहुत ख़तरनाक वाली होती है, क्योंकि वो इस चीज़ को हैंडल नहीं कर पाते हैं ईजिली। तो यहाँ पर आपके जो पर्सन है ना, इनको भी बहुत बड़ी इस चीज़ की वो रहती है कि आप किसी और के साथ मैरिज ना कर लें। आपकी मैरिज से रिलेटेड इस पर्सन को बहुत फिक्र रहती है, क्योंकि ये पर्सन आपको खोना तो बिल्कुल नहीं चाहते। ये पर्सन आपको मैजिशियन की एनर्जी मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस वक्त में भी। आप दोनों के बीच में जो झगड़ा चल रहा है उसको लेकर भी पर्सन मैनिफेस्ट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर हर्मिट की एनर्जी दिखा रही है कि यूनिवर्स ने कुछ ना कुछ ब्लॉक डाल कर रखा है आप दोनों के बीच में। मतलब हर्मिट एनर्जी ये दिखाती है कि यूनिवर्स ने यहाँ पर कोई ना कोई ब्लॉकेज बना कर रखा है आपके कनेक्शन में, जो आसान नहीं है आपके पार्टनर को ब्रेक करके आपकी तरफ आना। कोई ना कोई ब्लॉकेज तो यहाँ पर ज़रूर है जिसको लेकर इस पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा टेंशन चल रही है और आपकी मैरिज को लेकर ये पर्सन लगातार सोचें। यहाँ पर ऐसी एनर्जी निकल कर आ रही है। जैसे मान लीजिए आप पहले अवेकन हुए, आप हर्मिट एनर्जी पे गए, या फिर आपको यूनिवर्स ने रियलाइज़ करवाया, बहुत सारी चीज़ें सिखाई, आप बैलेंस हुए, आपको समझ में आया कि आपका पार्टनर आपके लिए क्या है, बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आती हैं अवेयरनेस आने के बाद, अवेकनिंग आने के बाद, और आप ये पहचानना भी सीख जाते हो कि आप जिससे डील कर रहे हो वो आपके लिए कौन है, सच में डिवाइन पार्टनर है या फिर कोई नार्सिस्ट है, या फिर आप क्या हो, कैसे इंसान हो, आप किसके साथ डील करो, सारे रियल फेसेस उसके सामने आते हैं। और You know उसको आपकी कितनी कदर, आपको सबको समझ में आ जाता है। इसके अलावा आपके पार्टनर जब हर्मिट एनर्जी में जाते हैं तो उन्हें भी आपसे रिलेटेड सारी चीज़ें समझ में आने लगती हैं, लेकिन उतना समय आपको इस पर्सन को देना होता है जब तक कि ये उतनी अवेयरनेस में नहीं आ जाते जितनी अवेयरनेस में आप आए हैं। तो आप पहले चीज़ों से निकल गए हो तो आपके पार्टनर को यहाँ पर वही डर लग रहा है कि आप तो डेफिनेटली इस वक्त सिंगल हो या किसी के साथ आप मैरिज में नहीं हो, ठीक है, तो आपकी कहीं और मैरिज ना हो जाए या आप किसी और के बारे में ना सोचने लगो, आप किसी और के साथ मैरिज ना कर लो। ये चीज़ इस पर्सन के दिमाग में चल रही है क्योंकि ये पर्सन ना हर्मिट एनर्जी में अपने ऊपर बहुत ज़्यादा वर्क कर रहे हैं, यानी कि जब ये अवेकनिंग स्टेज में है, हर्मिट में है, तो ये अपने ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, लगातार अपने ऊपर काम कर, करना, अपने फिजिक के ऊपर काम करना, अपनी इमोशनल हेल्थ पर काम करना, अपने गुणों को सुधारना, ये सुधारना, वो सुधारना, हर चीज़ ये पर्सन अपने अंदर बदलने की कोशिश कर रहे हैं, बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस वजह से ये पर्सन नहीं चाहते कि आप किसी और की तरफ देखें। इस पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका लव। जब इंसान को इस चीज़ की कदर हो जाती है ना कि मेरे ज़िंदगी में प्यार की क्या कीमत है या फिर आ, मुझे प्यार चाहिए भी है या नहीं, जब वो सब चीज़ों को झेलने के बाद ये समझ जाता है कि कहीं कुछ नहीं रखा एंड लव की जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा हाई है और बहुत ज़्यादा सुकून देती है, तब इंसान प्यार चुनना चाहता है। लेकिन उस समय पर एक ब्लॉकेज बना होता है कनेक्शन में कि जब जो चीज़ आपको मिल रही थी पहले तब आप समझ नहीं पाए और अब आप चाहते हो लेकिन कुछ ना कुछ ब्लॉकेज आ गया है। अब यूनिवर्स यहाँ टेस्ट करता है कि इस ब्लॉकेज को आप हटा कर दिखाओ। आपसे हीलिंग का मैसेज आता है कि आप हील करो, आपके पर्सन से मैसेज आता है कि वो प्रैक्टिकली कुछ ना कुछ करके दिखाएं यहाँ पर इस चीज़ को हटाने के लिए। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। डेफिनेटली यूनिवर्स इस पर्सन का टेस्ट ज़रूर लेंगे आपकी तरफ आते समय, ये चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर आप किसी को चाहते हैं तो आपको you know सिर्फ ये नहीं है कि आप बैठ गए बस परमात्मा के भरोसे, आप खुद कितना एक्शन ले सकते हैं या खुद कितना चाह सकते हैं। देखो रास्ते तो परमात्मा बनाएगा, प्रकृति बनाएगी आपकी नियत के अनुसार, लेकिन आप खुद क्या कर सकते हैं। जैसे यूनिवर्स यहाँ पर टेस्ट करना चाहता है, क्योंकि मेरे व्यूअर्स कहते हैं मैम हम ही क्यों परीक्षा दें, ठीक है, हम हमने ठेका लेके रखा है क्या, हम सारी परीक्षा हम ही दें, उसको तो कोई मतलब ही नहीं, वो तो बढ़िया थर्ड पार्टी इंजॉय करे। आपकी गलतफहमी होती है। अगर रियल में आपका जेन्युइन पार्टनर है तो थर्ड पार्टी पहली बात तो इंजॉय करता नहीं है, वहाँ पे लर्निंग लेने के लिए गया है। दूसरी चीज़ की सिर्फ आप टेस्ट नहीं देते हो, सिर्फ आपकी परीक्षा नहीं होती। अगर आपको हर्मिट एनर्जी में डाला है तो जितनी परीक्षा आपकी होती है उतनी ही आपके पार्टनर की भी होती है, किसी की कम ज़्यादा नहीं हो सकती। अगर आपने हर्मिट फेज किया है तो उसने भी हर्मिट फेज किया है, तो ऐसा नहीं हो सकता कि हर्मिट फेज में सिर्फ आपको परीक्षा देनी पड़े और आपके पार्टनर को कुछ भी ना करना पड़े। ये भ्रांति है, गलतफहमी। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आप पहले दें वो बाद में दें, समय में डिफरेंस हो सकता है। जब आप दे रहे हैं तब आ, वो नहीं दे रहे हैं, लेकिन बाद में जब आप नहीं दे रहे हैं तब वो दे रहे हैं। तो समय में अंतर हो सकता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है कि एक इंसान देगा और दूसरा नहीं देगा, ठीक है। जब हम शिव शक्ति की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि माँ शक्ति ने परीक्षा दी थी, इसका मतलब ये नहीं थी कि भगवान शिव मजे में बैठे हुए थे, ठीक है। उन्होंने भी उतने लंबे समय तक इंतज़ार किया था, जब तक इंतज़ार किया था जब तक कि माँ पूरी तरीके से रेडी नहीं हो जाती हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता, ताली हमेशा कनेक्शन में या ट्रू लवर्स के बीच में ताली हमेशा दो हाथ से बजती है, कभी एक हाथ से नहीं बजती। और जहाँ पर एक हाथ से चीज़ें होती हैं वो कभी भी ट्रू कनेक्शन हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। सो ये एनर्जी यहाँ पर दिख रही है। देखते हैं अल्फ़ाबेट्स। ओके डियर, सो आप अपने पर्सन की इस एनर्जी को क्लेम कर सकते हैं, किस तरीके से वो आपके लिए पॉजेसिव हैं, ठीक है। पर्सनल रीडिंग अगर आप में से लेना चाहते हो, बहुत ज़्यादा भटके हुए हो किसी जर्नी को लेके, आपको दिमाग बहुत ज़्यादा आपका अशांत हो रखा है और आप उस उससे रिलेटेड कुछ जानना चाहते हो तो आप उसे पर्सनल रीडिंग लेना चाह लेना चाहते हो तो ले सकते हो, ठीक है। व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.